बाट में पूछना है मेल मेर्ज ऑप्शन देखिए नॉर्मल यह वाला अगर आप यहां से करना चाहते हैं यहां से भी कर सकते हैं अगर आपको step by step करना है तो फिर आप कहां पर जाओगे start mail merge option पर इसके drop down arrow पर click करोगे यहां से step by step mail merge wizard पर click करेंगे आपके सामने इस तरह से option हो जाएंगे अब जरूरी नहीं है आपने पहले से लेटर बना के रखा या फिर आपने बाद में बना इससे कोई नहीं आप बाद में भी बना सकते हो और पहले से बना के रख सकते हो अब आप यहां से चूछ करोगी कि आपका जो भी आप document भीज र बेजना चाते हैं आप स्लेक्ट करेंगे इमेर पैसे लेटर पर उसके पास जाएगा यहां पर देखिए छे स्टेप आ रहे हैं बना सिट्स टीप बना सिट्स तो अभी अपन जो है किस पर फर्स्ट इस टेप पर हैं यहां से कोई भी एक option से लेक्ट करने के बाद नेक्श कर देंगे। फिर इक बार इसके बाद लैक्ट करने के बार यहां पर सेकेंड स्टेप में आपो शूर्ज करना है आप यह यही Москвrant चाहते हैं उस करने को में बनाहुत है यहां से select करना चाहते हैं तो वो select कर सकते हैं यहां पर इसका preview दिखाता है अभी बता नहीं रहा है तो आपको जैसे कि लिखा हुआ है यहां पर student report with photo और इसके अलावा यहां पर नॉर्मल प्री बोल्ड मॉडर्न कबर लेटर कुछ इस तरह से कुछ लेगा है तो आप ले सकते हैं जैसे अपन यहां से फाइल टैप से टैंपलेट से लेते हैं यहां उस तरह से और अगर आपको यहां से कोई सेप किया हुआ इसमय बनाइंगे तो इसलिए बनाइंगे तो इसलिए अपने पास अपन करेंगी नेक्ष्ट प्रिबियस और पिसली इसके पहले वाली कईशन की आप उस पर जा सकते हो अपन अभी नेक्ष्ट करने के बाद यहां पर पूछेगा लिस्ट के लिए अब जैसे कि मेलमंट्स करने हुआ है। एक साथ आप काई ब्याक्तियों को एक चीज भीज सकते हो लेकिन उनके पास डाटा उनका ही जाता है। यह से क्या करना पड़ेगा आपनको लिस्ट वनाने पड़ेगी कि किन इनुग ब्याक्तियों को आप पूप यूज एन एक्जिस्टिंग लिस्ट से क्या कर सकते हो आप कोई पहले से सेपकी हुई लिस्ट है तो एक्जिस्टिंग लिस्ट यहां से ब्राउज से आप उसको ओपन कर सकते हो यहां पर देखिए ओपन का ओप्शन देखिया अगर आप यहां से स्लेक्ट फ्रॉम आउट्ल लोग को एक software होता है उससे आप यहां से open कर सकते हो अगर बहुत software आपके पास है तो open कर सकते हो इस पर आपने कुछ चीज़ शेप करेंगे तो इससे क्या होसा होगा कि आप कि आप यहां से क्लिक करोंगे नीचा ओप्शनारा create यानि अभी तक आपके पास कोई लिस्ट नहीं आपको new list पर आनी है तो type a new list पर क्लिक करके create पर क्लिक करेंगे आपके सामने इस तरह का dialogue box आईगा यहां से आप क्या रखना चाहते हैं क्या नहीं रखना चाहते हैं वो आप select करोंगे यहां से क्यों अभी आ रहा है find, sorry title, first name, last name, company name, address और आगे चाहते हैं इस तरह से बहु कोई add करना चाहते हैं तो add कर सकते हैं अगर आपको कोई ऐसा है जैसे कि हमें title नहीं चाहिए तो आप इसको delete भी कर सकते हैं, delete पर click करोगे, ask कर दोगे, company name, delete करना है, या पर rename करना है, कोई चीज तो आप उसको rename कर सकते हो, move up से आप इनको उपल ले जा सकते हो, move down से नहीं लिस्ट बना आ गया थे, तो हम आप अपन क्या करते हैं, अभी इसको ok करते हैं तो इसको save करने के लिए नहीं नहीं बनाई है, इसलिए उसमें save करने के लिए नहीं डिया option, use and existing list पर click कर रहा है, browse पर जा रहा है, हमने पहले अभी आप इक चीज और notice करेंगे, कि जब तक आ आपके लिस्ट आगे के options highlight नहीं होते हैं, वो option का highlight होंगे, जब हमाइन पास कोई list होगी, तो हम browse पर जा रहा है, जो list हमने पहले कभी ना कभी शेप की होगी, उसको यहां से open करेंगे, जैसे कि यह mail merge के नाम से हमने की ती, click करेंगे, इसका जो shine है वो इस तरह से दिखता ह यह microsoft access data, बनलब access format में save होता है, mail merge की जो भी list बनाते है, वो access format में save होती है, और यहां से open करेंगे, open करने पर, आप जैसे इसको open करेंगे, आपके सामने, आपने जिकनी भी list में entries की थी, वो entry आपको यहां पर show होने लगेंगे, और आप इसको ok कर दोगे, तो यह देखिए आगे की options highlight होने लगें, अब आप क्या करोगे, इसको list लेने के बाद आप कर दोगे next, यहां पर आपको कुछ नहीं करना, यह वोई option है, यहां पर address block, greeting lines, और यह सब आपको यहां पर भी मिल जाएंगे, और यहां पर मिल जाएंगे, तो यहां आपको कुछ भी नहीं करना, अब बन करेंगे next, next option में यह रिखा हो, recipients, यहां से भी आप देख सकते है, recipients, और यहां से भी देख सकते है, जैसे कि अब हमने कोई letter, कोई भी normary letter है, हम यहां पर एक paragraph ले ले लेते हैं, ठीक है, यह paragraph है, और हम क्या करना चाहते है, इसको किछी को mail करना, उन्हों कोई message है, क चाहिए, जिसको हम भीजना चाहते है, ठीक है, तो यहां पर name लिखेंगे, जहां पर भी आप insert करना चाहते हो, जगा पर click करोगी, पीच में कहीं कराना चाहते है, तो जगा पर click करोगी, अब क्लिक करोगी, अब क्लिक करके, inside merge field option पर जाओगे, यहां से आपने जो भी जो आपको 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 इसको आपको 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 आपको आइड करना है, जैसे कि हमने यहां से contact पर क्लिक किया है, इस तरह से आप change करोगे तो हर चीज चेंज होगी, आप next करोगे, तो यहां पर जैसी next करोगे, इस last जो इस टेप है, वो क्या है, electronic mail, electronic mail पर क्लिक करके, आप इसको mail कर सकते हैं, यहां फिर यहां पर सबसे last option द अगर आप इस पर क्लिक कर देंगे, तो यह इस तरह से आए, डेगा डायलोग बोक्स, कि आपकी जो भी एंट्री जो लिस्तर में जितनी भी व्यक्तियों के नाम है, उन में से सभी को भीजना है या फिर कुछ को भीजना है, तो आप यहां से select कर लेंगे, अगर सभी को भी message है, उस ब्यक्ति के पास subject क्या जाना चाहिए, क्योंकि यहां पर आना है match to email, अगर आप चाहते हैं कि इस पर अपन को देखना है, इस ब्यक्ति के पास किस तरह से जाएगा, और जो दूसरी entry है, उस पर कैसे जाएगा, तो आप यहां से finish and mad option पर जाएंगे, यहां से option आता आप नीचे जाएंगे, तो यहां पर दिखिए, भूगों नहीं आ जाएंगे, इस तरह से आपको दिखाए देंगे, दो यह एंट्री थी तो आपको, यहां पर इसका mobile number है, और यहां पर इसका mobile number है, अलगला जाएंगे, ठीक है, खल देंगे, और कुछ पुछ पुछ नहा वाटर मार्क वाले, दिखे डिजाइन टेप पर हम क्लिक कर लो है, यहां सब लिख आप देना चाहते है, आप इसे पहचांद चुकर आना चाहते है कि हम आपर, मसल्ब है, यह आप कोई फोटो कोपिंग ना काना पाएंगे, उसके लिए आप इस पे रॉप्टाउ नेर जाएंगे आपके सामने इस तरह का डायोग बॉक्स आएगा इसमें अगर आप पिक्चर लगाना चाहते हो वोटर मार्क में तो आप पिक्चर वोटर मार्क पर क्लिक करोगे अगर आप चाहते हो टैक्स राना चाहिए वोटर मार्क में तो आप टैक्स वाटर मार्क पर क्लिक करोगी अब आपको जो भी डू बॉटर मार्क अजलेक था तो यह देखें अपसे नहीं हो रहे और आप नग सकते हैं जैसे कि आपने पिक्चर बॉटरमारक पर क्लिक किया यहाँ चे आप इस पर क्लिक करेंगे, यहां से आपके सामने पूछेगा कि फ्रॉमा फाइल यानि आपको अपनी कम्पुटर से लेना है, भी इमेज सर्च यानि आपको ऑनलाइन लेना है, या फिर आपको बंडराई परसनल से लेना है, तो आप यहां से ब्राउज कर सकते हैं, जैसे कि हम यहां से लेकित फ्रॉमा फाइल पर ब्राउज पर क्लिक कर रहा है, तो आपके सामने इस तरह से आजाएगा जिर लिखिया रहा है ओप्छन इंसर्ट पिक्चर का जहां भी आपकी पिक्चर सेव हैं, आप उस जगह पर जाएंगे, उस जगह को स्लेक करेंगे, पिक्चर वो प्राइब एफ एक रड़सर्ग निम्मी एक्राओ जा पाला प्राइब तरे निया जा प्लाइब एक्योग कि विए एक चेंगर गपाइब एक्षाओ तरे एक जाव सुन्गर चाहिए पाला टूरता पाला प्लाइब एक जिता है।